हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। तो दोस्तों आज बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड शेयर के बारे में। ये मेरा फर्स्ट वीडियो होगा हैप्पीएस्ट माइंड शेयर के ऊपर। जानेंगे कि क्या इसकी हैप्पीएस्ट माइंड की लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है। और जैसा आपको पता है कल वीरवार के आसपास स्टॉक ने ऑलमोस्ट 13% के आसपास का जंप दिया था। अभी करंट मार्केट पर चला 612 रुपये के आसपास, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली ये स्टॉक एक ऑब्जर्वेशन हो सकता है जो हमें अप्रैल के महीने में एक अच्छी आपको रिटर्न दे के जा सकता है। बस शर्त है कि भैया आपको एक अच्छी एंट्री का वेट करना पड़ेगा। उस वेट के लिए आपको देखना पड़ेगा कि आपको किस एंट्री में स्टॉक को बाय करना चाहिए, ठीक है। और बहुत सारे लोग मुझे बार बार कहने में लगे थे सर उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ, तो डेफिनेटली अब ये वीडियो बना रहा हूँ हैप्पीएस्ट माइंड के ऊपर। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। आप बोल सकते हो कि भैया ये best stock to buy now हो सकता है, ठीक है। कंपनी के मैंने प्रॉफिट चेक करे, ठीक ठाक है, अभी आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। और बाकी थोड़ा सा इसमें कमी एक चीज़ की है, जो पब्लिक है हमारी जनरल पब्लिक, उन्होंने बहुत हैवी माल इसमें ख़रीदा हुआ है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म का इसका फ्यूचर कैसा होगा ये डिपेंड करता है इसके रिजल्ट्स में, ठीक है। अगर इसके रिजल्ट्स नेक्स्ट क्वार्टर के जो फेब क्वार्टर आने वाला है अगर अच्छे आते हैं तो डेफिनेटली we can say कि हाँ चलो एक अच्छा परफॉर्म कर सकता है फ्यूचर में। लेकिन अगर फेब क्वार्टर के रिजल्ट में थोड़ा कमी आती है तो डेफिनेटली भाई आपको एक बार इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए, राइट। अगर आपने आईपीओ के समय अभी तक होल्ड करा हुआ है, राइट। अगर जो अभी मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है, ये प्योर आपका टेक्निकल चार्ट के बेसिस पर बाउंस आपको देखने को मिल सकता है। ये 13% का जो बाउंस आया है ये कुछ टेक्निकल चार्ट के माध्यम से आया है और साथ में कुछ न्यूज़ डेफिनेटली फ्यूचर में आउट होने वाली होगी, इसलिए आपको 13% के आसपास की मूव देखने को मिली है। तो डेफिनेटली अगर आप चाहते हो कि ये मूव क्यों आई है तो भाई वीडियो को अंत तक देख लेना और हाँ वीडियो को शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम जहाँ आप कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपके है वहाँ आप सब जगह शेयर कर देना। तो लेके चलता हूँ आपको स्टॉक के चार्ट की तरफ पहले। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी लिमिटेड तो मैं गूगल का चार्ट खोला हुआ है, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। स्टॉक 13% के आसपास अब था परसों, राइट। अगर बात करते हैं स्टॉक के ओवरऑल परफॉर्मेंस की तो मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ पूरा एक साल का, ठीक है। नवंबर के आसपास का आईपीओ आया था, सितंबर के आसपास 370 रुपये के आसपास आया था और आईपीओ से स्टॉक लगातार आप बोल सकते हो कि डबल हो चुका है, ऑलमोस्ट 100% की रिटर्न अभी तक दिखा रहा है आईपीओ जब इसका लॉन्च हुआ था। आईपीओ के बाद स्टॉक थोड़ा गिरा था, गिरने के बाद स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है, राइट। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि क्या स्टॉक को आपको होल्ड करना चाहिए। दोस्तों देखिए अगर बात करता हूँ एक महीने के चार्ट की तो आपको देखने को मिल सकता है कि स्टॉक ने एक महीने के चार्ट में एक परफॉर्मेंस मतलब एक ब्रेकआउट दिया है ऊपर की तरफ। आप देख सकते हो ये एक बोल सकते हो एक रेंज थी 550 रुपये के आसपास, जो 550 की रुपये की रेंज है इसने इसको ब्रेक किया है। अभी आपको चार्ट के माध्यम से दिखलाऊंगा एकदम प्योर तरीके से प्राइस एक्शन कि 550 और 600 रुपये एक बाय जोन क्यों बनता था, ठीक है, क्योंकि उसमें एक अच्छा खासा ये पैटर्न बना है, ठीक है। आपको इसको फ्लैग पैटर्न बोलता है, कोई इसको कुछ बोलता है, ठीक है। तो देख लेते हैं कि किस पैटर्न की मैं बात कर रहा हूँ, उसके लिए आपको वीडियो अंत तक देख के जाना पड़ेगा।
और बात करते हैं कि भैया वीरवार को कितनी क्वांटिटी लोग घर लेके गए, राइट, करोड़ों और अरबों रुपए का माल लोग घर लेके गए। तो भैया कोई रिटेल तो ये कर नहीं सकता, एक ही व्यक्ति है, एक ही इंस्टीट्यूशन है, वो है FII और DII। इनके अलावा और कोई कुछ नहीं कर सकता। इतनी क्वांटिटी घर ले जाने की औकात सिर्फ इनकी है और किसी और की नहीं है, ठीक है। तो आपको दिखाता हूँ पहले कैसा काम हुआ था परसों वीरवार को। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में आपके सामने मैंने हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी लिमिटेड के बारे में खोला हुआ है, 1 अप्रैल का डेटा खोला हुआ है, 612 रुपये का प्राइस चल रहा है। अगर बात करते हैं डेटा की दोस्तों देख सकते हो टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुई 79 लाख के आसपास हुई थी, 15 लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, 20% का रेशियो निकल के आता है, ठीक है। 20% काफ़ी कम होता है I know, but अगर आप 15 लाख की क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करते हो 600 रुपये से तो करोड़ रुपये का माल निकल के आता है, ठीक है। तो आप खुद ही कर सकते हो, I know आप कर सकते हो। तो अब लेके चलता हूँ स्टॉक के P&L की तरफ, एक बार इसका देख लेते हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस कैसा है, फिर शेयर करूँगा मेरा खुद का चार्ट व्यू। अगर आप स्टॉक को होल्ड करें तो कितने रुपए के लिए आपके टारगेट के लिए वेट करना चाहिए, क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए, ठीक है, वो भी एक बार आप देख के चले जाना। तो दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो, जैसे आपको पता है एक IT company है, डिजिटली वो काम करती है, तो बढ़िया भाई, कंपनी की ओवरऑल स्टोरी तो ठीक ठाक है, ठीक है। अगर बात करता हूँ NSE BSE दोनों में लिस्टेड कंपनी है, 8,732 करोड़ का मार्केट कैप है और करंट प्राइस चला 595 650 के आसपास और ऑल टाइम हाई के आसपास अभी कम स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ठीक है। दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो कंपनी ने हाल फिलहाल के दिनों में अपना डेट रिड्यूस किया है, काफ़ी बढ़िया बात है, कंपनी ने डेट अपना रिड्यूस किया है। दोस्तों स्क्रीन में आपको देखने को मिल सकता है कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स। मैं सिर्फ दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट की बात करूंगा। आप देख सकते हो जो कंपनी का प्रॉफिट है लगातार बढ़ रहा है 3 क्वार्टर से, लेकिन अगर नेट इनकम की बात करता हूँ, ठीक है दोस्तों, नेट इनकम आप देख सकते हो कंपनी का पहले 50 करोड़ के आसपास था, फिर 34 करोड़ हुआ, अब 42 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आप बोल सकते हो। तो लगातार 2 क्वार्टर में कंपनी ने जो परफॉर्मेंस दी है वो एक पॉजिटिव परफॉर्मेंस की तरफ जा रहा है। अगर बात करते हैं year over year basis profit and loss की, तो दोस्तों आप देख सकते हो जो कंपनी की सेल्स है लगातार 3 सालों से ग्रोथ में आ रही है, मतलब बढ़ रही है, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी लगातार बढ़ रहा है, बहुत अच्छी तरीके से बढ़ रहा है। अगर बात करते हैं नेट इनकम की, नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों नेट प्रॉफिट भी स्टॉक का काफ़ी ज़बरदस्त है। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो, 3 साल की परफॉर्मेंस तो यही कह रही है। बाकी अब जो फेब क्वार्टर के जो उसके रिजल्ट्स आएंगे वो तय करेंगे कि ये स्टॉक आगे कैसे परफॉर्म करेगा। और जिस हिसाब से स्टॉक का प्राइस ऊपर भाग रहा है, मुझे तो ये अंदाज़ा लग रहा है कि भैया फेब क्वार्टर इसका ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि तो आपको पता है मार्केट हर चीज़ को पहले ही डिस्काउंट कर लेती है। बात करते हैं भाई किस किस का पैसा लगा है। पैसा लगने से पहले एक बार आपको दिखाता हूँ बैलेंस शीट। तो दोस्तों आप बैलेंस शीट देख सकते हो स्टॉक की, जो रिजर्व है वो लगातार कंपनी बढ़ा रही है, बहुत बढ़िया है। और जो इसके डेट है वो कम कर रही है, कर्जा देख सकते हो दोस्तों कम हो रहा है। तो डेफिनेटली भाई बहुत जल्द ये फ्यूचर में एक डेट फ्री कंपनी भी बन जाएगी। बहुत बढ़िया। अगर बात करते हैं और दोस्तों स्क्रीन में आप देख सकते हो मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है Happiest Minds का। और दोस्तों देख सकते हो जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो हमें ये कह रहा है कि भैया जो प्रमोटर होल्डिंग है 53% के आसपास है और जो FII का पैसा है वो भी 7.851% के आसपास लगा है, थोड़ी बहुत होल्डिंग बढ़ाई है। और जो DII की होल्डिंग है वो भी 6%, 6.5% के आसपास निकल के आती है। बाकी आपके पब्लिक का पैसा 32% के आसपास। दोस्तों इसमें थोड़ा सा विचार करने की आवश्यकता ये है कि इसमें पब्लिक का पैसा थोड़ा सा ज़्यादा लगा हुआ है, ठीक है। अगर आप इन तीनों की होल्डिंग देखते हो तो मात्र 68% निकल के आती है, ठीक है, जो थोड़ी सी कम है, ठीक है। अगर ये होल्डिंग रिटेल की पब्लिक की 25% या 20% के आसपास आ जाती है तो डेफिनेटली भाई ये स्टॉक एक मल्टीबैगर स्टॉक बन सकता है। लेकिन अभी करंट प्राइस में ये जो होल्डिंग है बढ़ चुकी है तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर थोड़ा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है फ्यूचर में, ठीक है। अभी जब फैब के रिजल्ट आउट हो जाएंगे डेफिनेटली जैसे फैब के रिजल्ट आउट होंगे, अगर वो रिजल्ट अच्छे भी आते हैं, ठीक है, पॉजिटिव आते हैं, उम्मीद से भी अच्छे आते हैं, तो डेफिनेटली स्टॉक आपका नीचे गिरते हुए आपको देखने को मिल सकता है। क्यों? मैंने आपको बताया ना, हर चीज़ पहले डिस्काउंट हो जाती है, ठीक है। तो डेफिनेटली भाई अगर आपके पास स्टॉक हो डेफिनेटली जब भी इसके रिजल्ट आउट होते हैं, अनाउंसमेंट होती है डेट, आप एक बार उस पर प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, ठीक है। आप प्रॉफिट बुकिंग किस लेवल में करनी है उसके लिए आपको लेके चलता हूँ चार्ट की तरफ। दोस्तों देख सकते हो मैंने Happiest Minds का चार्ट खोला हुआ है, ये डेली चार्ट मैंने खोला हुआ है स्क्रीन में। और दोस्तों आप देखोगे सबसे पहले तो कल के दिन में एक ब्रेकआउट हुआ है वॉल्यूम का, लगातार एक महीने का आप बोल सकते हो ये वॉल्यूम एक ही कैंडल में खा गया, मतलब बन गया। बहुत बढ़िया। अगर बात करते हैं दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया था एक पैटर्न बनना, उसको फ्लैग पैटर्न बोल लीजिए या जो भी पैटर्न आप बोलना चाहते हैं बोल सकते हो। एक डंडा बना है, इसको अगर आप मिलाओगे देख सकते हो ये ब्रेकआउट हुआ है, तो यहाँ नीचे सपोर्ट लेकर स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है और ये ब्रेकआउट यहाँ पर हो चुका है। तो डेफिनेटली स्टॉक को अगर आपको बाय करना है तो आप इसी रेंज में मतलब ये आप अगर आपको मिलता है 600 रुपये के रेंज पे अगर आपको मिलता है स्टॉक तो डेफिनेटली एक अच्छा बाय ये बन सकता है। लेकिन हाँ, अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो 526 रुपये के नीचे, 526 525 रुपये के नीचे, राइट। डेफिनेटली 525 रुपये के नीचे एक स्टॉक स्लिप होता है तो आपको ये नीचे के लेवल दिखा सकता है। लेकिन मेरा मानना है कि ये डेफिनेटली ये सब ऊपर जाने के बाद सपोर्ट लेके दोबारा से ऊपर जाएगा, तो ये एरिया आपका सपोर्ट एरिया है पूरा का पूरा, यहाँ आप कहीं भी स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। डेफिनेटली ये यहाँ से बाउंस कर सकता है। बाकी अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो 525 रुपये के नीचे का स्टॉप लॉस आप मेंटेन कर सकते हो क्लोजिंग बेसिस में। बात करते हैं स्टॉक के टारगेट की, तो टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं ऊपर स्क्रीन में 650 का पहला टारगेट रहेगा और 700 रुपये का हमारा अगला टारगेट रहेगा। तो डेफिनेटली 650 से लेकर 675 रुपये के आसपास एक बार प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली बनती है, राइट। तो भाई इस हिसाब से ये स्टॉक डेफिनेटली आपको 650 रुपये का टारगेट दिखा सकता है। उसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो डेफिनेटली एक बार रिट्रेसमेंट करेगा, रिट्रेसमेंट करने के बाद फिर देखते हैं स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, राइट। तो भाई इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया हो कि आपको Happiest Minds share में क्या करना चाहिए। उसकी लेटेस्ट न्यूज़ दोस्तों अभी कुछ नहीं चल रही है हाल फिलहाल के दिन में, मैंने हर चीज़ सर्च में आके देख ली है, हाल फिलहाल के दिनों में कोई न्यूज़ नहीं है, ठीक है। न्यूज़ यही है कि बहुत जल्द इसके रिजल्ट आउट होने वाले, अब वो रिजल्ट की डेट अनाउंसमेंट बहुत जल्द होने वाली है, देखते हैं कि कब होती है, तो उसका हम वेट करेंगे, इंतजार करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।